Hello friends, welcome to my channel VPS travel और मैं आप सभी का फ्रेंड राहुल शेरावत स्वागत करता हूं आप सभी का एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप जो न्यू लॉन्च यूएस का पोर्टल है, कैसे आप अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हैं, कैसे आप उस पर अकाउंट बना सकते हैं। तो वीडियो को आप अंत तक देखिए ताकि आपका कोई भी डाउट ना रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जाना होगा यूएस ट्रैवल डॉक्स वेबसाइट पर। जब आप यहाँ पर आ जाते हैं तो सबसे पहले लिंक पर आप क्लिक कर दीजिए और फिर यहाँ पर आपको चूज़ योर लोकेशन में जाकर आपको आई पर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप इंडिया पर सेलेक्ट कीजिए। नेक्स्ट यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखते हैं, किस वीज़ा कैटेगरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, नॉन इमिग्रेंट वीज़ा या फिर इमिग्रेंट वीज़ा। तो अभी के लिए मैं नॉन इमिग्रेंट वीज़ा पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद ये कुछ इंस्ट्रक्शंस आती हैं, आप इसको क्लोज कर दीजिए और नेक्स्ट आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जब आप लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं तो आप जो न्यू पोर्टल है आप उस पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं। उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर यूज़र नेम, पासवर्ड, अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट बना चुके हैं तो यहाँ पर अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर न्यू यूज़र हैं तो आपको यहाँ पर साइन अप ऑप्शन पर जाना होगा और उस पर क्लिक कर देना है। जब आप साइन अप पर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं, जैसे कि user name, new password, confirm password. तो आपको यहाँ पर अपना एक यूज़र नेम अपना चूज़ करना है। इसके बाद आप जो भी पासवर्ड रखते हैं वो यहाँ पर डाल दीजिए और वही सेम पासवर्ड आपको कंफर्म न्यू पासवर्ड में डालना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल एड्रेस के अंदर वेरिफिकेशन के लिए आपको मेल आईडी आपको डालना होगा। जब आप सेंड वेरिफिकेशन कोड आप पर क्लिक करेंगे तो उस मेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन कोड आता है जो आपको एंटर करना होता है। इसके बाद जो भी आपका नाम है गिवन नेम में लिखिए और सरनेम में अपना लास्ट नेम मेंशन कर दीजिए। इसके बाद कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे पूछी जाती हैं। ये तीन सिक्योरिटी क्वेश्चन जब भी आप लॉगिन करेंगे तब तब आपको ये एंटर करना होगा। तो आप देख सकते हैं आपके पास ये हर एक सेक्शन के अंदर पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो आप उनमें से क्वेश्चन को चूज़ करके आप उसमें आंसर भर सकते हैं। तो सिमिलरली सेकंड जो सिक्योरिटी क्वेश्चन है उसमें भी इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं और फिर थर्ड सिक्योरिटी क्वेश्चन के अंदर भी। जब आप ये कर लेते हैं इसके बाद आपको क्रिएट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद जब आपका एक बार अकाउंट क्रिएट हो जाता है फिर उसके बाद आपको साइन इन ऑप्शन पर जाना होगा और आपको अकाउंट पर लॉगिन कर लेना है।
तो चलिए फिर मैं आपको जब एक बार अकाउंट क्रिएट हो जाता है उसके बाद साइन इन करने के बाद क्या आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों जब आप एक बार साइन इन कर लेते हैं तो आपको ये प्राइवेसी पॉलिसी का ऑप्शन दिखता है, आपको उसको स्क्रॉल डाउन करना है और I have read and understand the system use privacy call policy पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सभी डिटेल्स आपको वन बाय वन फिल करनी है। तो यहाँ पर मैं अपनी मेल आईडी डाल देता हूँ। तो इस ऑप्शन में प्रेफर्ड लैंग्वेज में आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है और इंग्लिश पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद कंट्री पूछी गई है, फिर से आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और सर्च में जाकर आप इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं और इसको सेलेक्ट कर दीजिए। फिर नेक्स्ट आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको स्टार्ट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। जब आप स्टार्ट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर कंट्री ऑफ बर्थ का पूछा जाता है, तो आप यहाँ पर कंट्री ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। इसके बाद जेंडर आप मेल फीमेल अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर आपको प्रोवाइड कराना है, होम कॉन्टैक्ट नंबर और मोबाइल फ़ोन नंबर, तो वो मैं डाल देता हूँ। इसके बाद आपसे मेलिंग एड्रेस पूछा गया है, तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग एड्रेस फिल कर सकते हैं। और इसके बाद आपसे पासपोर्ट नंबर पूछा जाता है, यहाँ पर आप अपना पासपोर्ट नंबर मेंशन कीजिए। नेक्स्ट आपको पासपोर्ट इशुएंस डेट पूछा गया है, तो याद रहे कि पासपोर्ट इशुएंस डेट जो है मंथ डेट ईयर फॉर्मेट में आपका होना ज़रूरी है। इसके बाद है पासपोर्ट प्लेस ऑफ इशू। आपके जो बायो पेज होता है पासपोर्ट का, उस पर लिखा होता है नीचे कि कहाँ से पासपोर्ट इशू है, तो वो आप लोकेशन यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद आपको पासपोर्ट एक्सपायरेशन डेट डालनी है, ये भी मंथ डेट ईयर फॉर्मेट में डालना है। और इसके बाद आपको बर्थ डेट आपको सेम फॉर्मेट के अंदर ही डालना होगा। इसके बाद आपको नेशनैलिटी में इंडियन चूज़ कर देना है और इसके बाद आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो ऑप्शन आता है वो है वीज़ा ऑप्शन, और यहाँ पर आपको वीज़ा टाइप के अंदर आपको सेलेक्ट करना है कि किस पर्पस से के लिए आप वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, नॉन इमिग्रेंट या इमिग्रेंट। तो मैं नॉन इमिग्रेंट पर अप्लाई कर देता हूँ। इसके बाद पूछा गया है कि आप किस एम्बेसी काउंसलेट ओ एफ सी को चूज़ करेंगे, तो मैं न्यू दिल्ली को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और पोस्ट वीज़ा कैटेगरी, अब यहाँ पर आपकी सब कैटेगरी आ गए कि किस आप कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं, बिजनेस टूरिज्म में और crew, employment, brand visas, J exchange, visitor और स्टूडेंट्स। तो यहाँ से मैं अभी बिजनेस टूरिज्म पर क्लिक कर देता हूँ। वीज़ा प्रायोरिटी इंग्लिश आ गया है और इसके बाद आप देख सकते हैं अगर ये कंडीशंस आपके लिए होती है तो आप पढ़कर आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे लिए visitor visa for business and pleasure है, तो मैं यहाँ पर इस बी वन ऑप्शन को सेलेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर डी एस वन सिक्सटी ये कंफर्मेशन नंबर पूछा गया है, तो यहाँ पर अपना D S one sixty application number आपको यहाँ पर फिल कर देना है और फिर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट कुछ सवालों के जवाब आपको देना होता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि आप की जो उम्र है वो चौदह साल से कम है या नहीं, तो मैं यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद पूछा गया है कि क्या आपकी एज 80 साल या फिर 80 साल से ज़्यादा है, तो मैं इसको नो कर देता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आपके पास प्रीवियस कोई बी वन बिजनेस वीज़ा है, तो ऐसा कुछ नहीं है तो मैं नो सेलेक्ट कर देता हूँ। अगर आपके पास कोई वीज़ा है तो आप उसको यस कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपके साथ आपके डिपेंडेंट्स भी ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको उनकी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करानी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखते हैं कि आप क्या सर्विस ऑप्ट करना चाहते हैं, कि आप प्रीमियम डिलीवरी चाहते हैं या प्रीमियम लोकेशन पर अपना पासपोर्ट चाहते हैं या सेल्फ पासपोर्ट पिकअप करना चाहते हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पिकअप ऑप्शन पर सेलेक्ट कर देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर पूछा गया सेलेक्ट डॉक्यूमेंट डिलीवरी लोकेशन, तो यहाँ पर आप किस लोकेशन पर अपना पासपोर्ट चाहते हैं तो वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दिल्ली चूज़ कर लेता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर एक रिसिप्ट नंबर जनरेट होती है और जिन दोस्तों का पहले पेमेंट हो चुकी है तो वो यहाँ पर क्लेम रिसिप्ट पर जाकर अपना रिसिप्ट नंबर डाल के आ, अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हैं। और जिनका नहीं है वो यहाँ पर जाकर पेमेंट टाइप में, तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई देते हैं, तो इससे आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर V F S E F T आप चूज़ करते हैं तो आपको पेमेंट जो करनी होगी बैंक में जाकर करनी होगी। Axis, Punjab National, City Bank में जाकर आपको ई एफ टी के थ्रू आपको पेमेंट करनी होगी। अभी मैं आपको ई एफ टी का ऑप्शन क्लिक करके दिखा देता हूँ और आप चाहते हैं तो क्रेडिट कार्ड और debit card, V F S, U P I इन ऑप्शन से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो V F S E F T पर मैं क्लिक कर देता हूँ और सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट स्क्रॉल डाउन करने पर आपको click here with pay with E F T, तो ये जो रिसिप्ट है दोस्तों ये 11 अगस्त तक वैलिड है, तो इस डेट तक मेरे से पहले पहले मेरे को पेमेंट कर देनी है। अगर मैं 11 तारीख के बाद 12 को जाऊंगा तो ये वैलिड नहीं होगी, तो इसलिए आपको ये पेमेंट रिसिप्ट तब जनरेट करनी है जब आपको रिक्वायर्ड है।
तो मैं यहाँ पर click here to pay with EFT पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद ये जो है पेज आपको वीएफएस की वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर देता है। यहाँ पर आपको अपना नेम, ईमेल, लास्ट नेम और ईमेल आईडी आपको डालना होता है। तो मैं अभी नाम डाल देता हूँ अपना, लास्ट नेम और जो भी मेल आईडी आपकी है वो यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद प्रोसीड टू पे पर मैं क्लिक कर दिया है और यहाँ पर आपको successful payment, you will receive an email notification with PDF attachment acknowledging the payment made for your application. तो यहाँ पर ये बताया गया कि जब आप एक बार पेमेंट कर लेते हैं तो आपको एक पीडीएफ मिल जाती है कि आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। दोस्तों, जब आप फाइनली पेमेंट कर देते हैं सक्सेसफुली तो उसके बाद आप अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊं तो आपके लिए मैं ज़रूर बनाऊंगा। जब आप मेरे को कमेंट के अंदर बताएंगे कि आपको इसके आने वाले पार्ट की भी ज़रूरत है तो मैं ज़रूर बनाऊंगा उसके ऊपर। तो होपफुली आपको दोस्तों आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँ। Thank you very much friends.